तो चलिए आज की क्लास जिसका किस्सा शुरू करते हैं और बात करते हैं फिलना, dropna, isna एंड isnull के बारे में। और ये नाम की तरह ही इनके जैसे नाम है वैसे ही इन फंक्शंस के काम भी हैं। तो चलिए आज की क्लास को बिल्कुल शुरू कर देते हैं। अब देखो, जैसा कि मैं हमेशा अपनी क्लास के अंदर एक चीज़ बोलती हूँ कि जब भी आप किसी चीज़ की शुरुआत करो ना तो आप उसके नाम के साथ में करो। अब देखो, नाम से ही आपको चीज़ें जो समझ में आ जाती आ, आ जाएंगी। ना का मतलब है यहाँ पर ये नल से रिलेटेड चीज़ें कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? नल से रिलेटेड। तो ये क्या कह रहा है? फिल नल, जहाँ पर नल वैल्यूज़ हैं उनको फिल करो किसी नंबर के साथ में। ड्रॉप करो किसको? नल को, है ना। इज़ ना, तो ये चेक कर रहा है कि क्या ये नल है कि नहीं है, है ना। अब कहोगे कि फिर इन दोनों में अंतर क्या है, सारी चीज़ें चलिए डिस्कस करते हैं, यहीं पर नहीं बताएंगे। अब ऐसा करते हैं कि हम अपने एक डेटा फ्रेम को ले लेते हैं। जैसा कि हमारा डेटा फ्रेम इस पूरी सीरीज़ के अंदर हमने इसी डीएफ के ऊपर काम किया है। इसका एक एसएस ले लेते हैं और यहाँ पर इसको पेस्ट करते हैं। तो ये हमारा डेटा फ्रेम है, super cool ma'am, this is our data frame. यहाँ पर फटाफट से नल वैल्यूज़ को कर लेते हैं, आ, ये रहा, ठीक है। तो ये आपके पास में नल वैल्यूज़ आ रही हैं, super cool, super cool, super cool, okay. अब देखिए हम बात करते हैं सबसे पहले फंक्शन की, फंक्शन की, जो कि आपके पास में कौन सा है, फिलना फंक्शन। अब ये क्या करेगा, जैसे कि आपको पता चल रहा है कि फिलना मतलब फिल करेगा, ओके, किसको, नल वैल्यूज़ को। हाँ, अब ऐसा है कि मैं करती हूँ एस डॉट फिलना। अब मैंने इसके अंदर दे दिया 90, what I have given 90। अब ऐसा है कि जब हम इसको रन कर रहे हैं ना, तो आपके पास में आपका डेटा फ्रेम प्रोड्यूस होकर के आ रहा है, और वो जो वैल्यूज़ और वो जो वैल्यूज़ जो कि नल थी, अब उनकी जगह पर एक वैल्यू आ चुकी है विच इज़ 90, क्योंकि आपने यहाँ पर 90 दिया है। तो मतलब ये जहाँ पर भी आपके पास में जहाँ पर भी नल वैल्यू होंगी उसको ये 90 से रिप्लेस कर देगा। अब आप कहोगे 90 ही क्यों, आप कुछ और देना चाहें, यस आप कोई और नंबर दे सकते हो। Let suppose I have given there 0, ये लेट सपोज uh, मैं एम्प्टी देना चाहूँगी, यहाँ पर एक स्ट्रिंग देना चाहूँगी। तो अगर हमने एम्प्टी रखा तो we can see here how this is coming, empty empty empty. अभी I think इसमें कोई और चीज़ मुझे ऐड ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि uh, अगर आपने इतनी टफ टफ चीज़ें सीख ली हैं तो फिलना is just to fill null values, that's it, उससे ऊपर कुछ भी नहीं है। ओके, अगला जो हमारा यहाँ पर है um, क्या है, ड्रॉप ना। क्या है, ड्रॉप ना। अब ये क्या करेगा, ड्रॉप करेगा किसको भाई, नल वैल्यूज़ को। अच्छा चलिए, D R O P N A drop ना। अब अपने dropna को कॉल करते हैं, तो ये क्या करने वाला है, जो नल रिकॉर्ड्स हैं आपके पास में, अगर आप दोनों में कंपेयर करो तो you have सुंदर का डेटा You have Ram का डेटा, इन दोनों की रो के अंदर है ना आपके पास क्या नल वैल्यूज़, तो we we will be finding here कि वो पूनम से आकाश तक का डेटा आपको डिस्प्ले कराएगा, ठीक है। जिनका नल है वो नहीं डिस्प्ले होगा। जैसे कि अपने क्या करते हैं, किसी और के नाम में भी नल डाल देते हैं। लेट सपोज ये लास्ट या ये सेकंड लास्ट वाला नन कर देते हैं। अब मैं इसको रन करती हूँ तो ये जो सेकंड लास्ट रिकॉर्ड होगा ना, ये भी डिस्प्ले नहीं होना चाहिए, तो वो पूरी रो ही ड्रॉप हो जाएगी। Dropna is drop dropping null. Okay, so we we don't have data of Sundar, Ram और सार्थक, है ना, तो उनके अलावा वाला डेटा हमारे पास में है। तो मेरे को नहीं लगता कि अब मुझे इसमें भी कोई टाइम स्पेंड है जो करना चाहिए कि ड्रॉप ना, नाम isnull, नल को ड्रॉप कर रहा है, दैट्स इट। अब बात करते हैं इज़ ना की। अब नाम क्या कहता है isna का, कहाँ हो तुम, हम्म, isna का नाम क्या कहता है, is, isna, isna, isna. पहली चीज़ isna, ये चेक करेगा। देखो इज जहाँ पर भी लगा होता है ना, जब आपने स्ट्रिंग के अंदर कभी भी आपने आ, इसको करा था, is numeric, is digit, is alpha, is alpha numeric, is upper, is lower, is identifier, ऐसे फंक्शंस जब आपने किए थे तो मैंने आपको बताया था कि जब भी किसी फंक्शन के आगे इज लगता है ना, तो वो हमेशा आपको ट्रू या फॉल्स में आंसर करता है, क्योंकि हम पूछ रहे हैं ना किसी से सवाल, है ना। तो यहाँ पर क्या चीज़ है कि हम सवाल पूछ रहे हैं, तो सवाल क्या है कि जहाँ पर नल है ना, ये वहाँ पर ट्रू करेगा। बोले तो क्या इज ना, मैं ऐसा पूछ रही हूँ कि isnull, तो क्या करेगा, जहाँ पर हमारा नल है वहाँ पर ट्रू आएगा। अब आप कहोगे अच्छा अगर इसका मतलब इज ना का ये है तो what's the mean of is null then, isnull का क्या मतलब होगा। देखिए बस दोनों के नाम अलग अलग हैं लेकिन काम दोनों का सेम है, तो यानी कि दोनों एक ही काम कर रहे हैं, दोनों से सेम आउटपुट आपके पास में प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए you have answer false true false false, isnull से भी वही चीज़ हो रही है, false true false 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 false, ठीक है। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सा कि दोनों फंक्शंस isna और isnull एक ही काम कर रहे हैं, ठीक है। दोनों की जो फंक्शनैलिटी है वो सेम है, बस नाम अलग अलग हो गया, ठीक है। तो ये इन तीनों चारों फंक्शंस की कहानी है जो मैंने आपको बड़े ही आराम से बताई है। कोई उसमें ऐसी चीज़ नहीं है कि जो हमें ऐसी पता चली हो कि हम इतने सरप्राइज़ हो गए, मतलब नॉर्मल है, ठीक है। और आई होप आपको अच्छे से समझ में आ भी गया होगा। तो चलिए फिर हमारा लास्ट बचा हुआ टॉपिक है जो कि सी एस वी से रिलेटेड होगा, तो जिसको हम लोग देखेंगे उसके बाद में प्रश्न ही प्रश्न करने हैं, ठीक है। एंड जल्दी कोशिश करेंगे कि मैटप्लॉटलिब को भी जल्दी ख़त्म कर दें, एंड जिससे एग्ज़ाम तक हमारा सारा उससे ठीक एक सर्टन पीरियड ऑफ टाइम से पहले पहले हमारा, मतलब उस एक एक जो टाइम है ना कि एग्ज़ाम से uh, पहले का टाइम जिसमें आप चाहते हो कि आप प्रश्न करो, तो वो टाइम आपके लिए प्रश्न के लिए, मतलब प्रश्न का कहने का मतलब है कि क्वेश्चंस के लिए आपका बच जाए, है ना, प्रैक्टिस के लिए आपका बच जाए। कभी कभी शब्द नहीं आते दिमाग के अंदर तो आपको जद्दोजहद करनी पड़ती है ना, तो शायद मुझे प्रैक्टिस क्वेश्चन ढूंढने में, है ना, चलिए खैर कोई बात नहीं। आ, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन करने के लिए आपको जो है टाइम इनफ मिल जाए, तो उसके लिए हम चाहेंगे कि जल्दी से जल्दी हम सारी चीज़ें हैं जो टाइम पर कंप्लीट कर दें, तो पूरी कोशिश है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में, and thank you so much. दोस्तों के साथ में इसको शेयर करना मत भूलना, और दूसरी चीज़, um, do subscribe the channel. Bye.